निफ्टी के डेली एनालिसिस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मार्केट ने अपना क्लोज दिया है 22,519 पे, जो कि लगभग 234 पॉइंट नीचे आके मार्केट आज बंद हुआ है। आज का मतलब है शुक्रवार की मैं बात कर रहा हूं। बहुत ध्यान से अगर इसको देखा जाएगा तो मार्केट इस ट्रेंड लाइन से बहुत ज्यादा जुड़ा हुआ है और फाइनली मार्केट इस डब्ल्यू पैटर्न को भी बना हुआ है। ध्यान से अगर देखेंगे तो मार्केट जब जब इस ट्रेंड लाइन के पास जा रहा है तो मार्केट में हम बड़ा सेलिंग ही देख पा रहे हैं। इस जगह को अगर देखेंगे तो आप 2000, ये जनवरी महीने का समय था। एक बात मैं आपको बता दूं कि मार्केट जब जब यहां से आया है इस ट्रेंड लाइन के पास, मार्केट में शार्प फॉल देखा ही है, चाहे वो जनवरी की बात हो, चाहे वो मार्च महीने की बात हो और अब ये अप्रैल महीने की बात हो। अभी यहाँ पे फॉल के लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। आपको अच्छा लगे बुरा लगे, आप इसको किस तरीके से देखते हैं, हम एक एक करके बात करेंगे। क्या फॉल कितना बड़ा होने वाला है, कब आने वाला है, इसका जो इंटेंसिटी होगा, तीव्रता होगा, वो कितना होगा, कितनी जल्दी मार्केट इस लेवल, किस लेवल तक मार्केट पहुंचेगा, सारे चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर देखा जाएगा तो मार्केट इस ट्रेंड लाइन को बहुत ज्यादा फॉलो करता हुआ आ रहा है। क्या ये ट्रेंड लाइन हमेशा इसी तरीके से काम करता रहेगा? नहीं, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि मार्केट अगर हर बार किसी एक ट्रेंड लाइन को बहुत, ये तीन बार हो चुका है, याद रखिएगा, मार्केट ने तीन बार इसको फॉलो कर लिया है। अब चौथे बार तभी होगा जब मार्केट दोबारा कोई रिटेस्ट के लिए जाएगा। अभी, अभी ऐसा कोई मौका आया नहीं है, मतलब अभी मार्केट में हो सकता है कि मार्केट यही तक कहीं आए, फिर मार्केट यहाँ से बुलिश हो जाए और तब जाके आपको यहाँ से एक अपवर्ड की ओर मार्केट मूव करता हुआ दिख सकता है। लेकिन फिलहाल के समय में मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है, जैसे मार्केट में अभी एक बड़ा फॉल आने वाला है। ध्यान से और ध्यान से अगर देखा जाएगा तो हमने इस लेवल पे, ये जो कुछ दिन की बातें हैं, कुछ दिन की बातें का मतलब मैं इस कैंडल की बात कर रहा हूं। अगर अगर देखेंगे तो ये 28 तारीख का कैंडल, मैं जो बोलना चाहता हूं इसको देखिएगा, 28 तारीख और पूरे अप्रैल महीने के इन सभी, सभी को लगभग मार्केट ये जो रेंज है ना 22,519, और आपको याद होगा मार्केट ने एक ग्रुप बनाया था कुछ तीन, तीन चार दिनों का, जहां पे मार्केट ने एक बहुत बढ़िया रेजिस्टेंस लिया था, आपको याद है 523 वाला, लगातार हम इस बार इसके बारे में बात कर रहे थे 22,523। तो मार्केट फिर से उसी जगह पे आया है। ये यहाँ पे सिर्फ 4 पॉइंट कम है, बहुत फर्क नहीं है। 22,519, 22,523 में बहुत बड़ा फर्क नहीं है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे बहुत ज्यादा राइटिंग है, मतलब मार्केट अगर यहाँ से गैप डाउन ओपन होता है तो यहाँ पे जितना भी, खासकर इस लेवल के नीचे, किस लेवल में, किस लेवल की बात कर रहा हूं मैं, बात कर रहा हूं ये जो लेवल है लगभग बाईस हजार साढ़े तीन सौ के लेवल की मैं बात कर रहा हूं। मार्केट इसके नीचे अगर मार्केट उतर जाता है तो आपको यहाँ पे और बड़ी सेलिंग दिखेगी। उससे पहले थोड़ा बहुत मार्केट ट्राई करेगा, क्योंकि पुट राइटर्स तो बैठे हैं यहाँ पे, कंसोलिडेशन भी मार्केट हो चुका है। तो ये जो लेवल है, मतलब सीधी सीधी की अगर हम बात करेंगे तो मार्केट ये लेवल तक अभी शुरुआत में आएगा। कौन सा? 22,200। मार्केट अभी कहाँ पे है? 22,519। कुल मिला के मार्केट में भी 300 पॉइंट नीचे आने के लिए तैयार है। अब ये एक दिन में हो सकता है, दो दिन में हो सकता है, ये भी हो। देखिए यहाँ पर एक कैंडल देखिए बड़ा सा, कि मार्केट जब रेजिस्टेंस को छोड़ के आता है तो मार्केट में एक ना एक दिन बड़ा फॉल आपको दिखता है। ये एक दिन का हो गया। जब इस जगह पे पहुंचा था मार्च महीने में, मतलब पिछले महीने में, ये एक फॉल देखिए बड़ा फॉल है। अभी इस रेजिस्टेंस के पास अभी एक बड़ा फॉल हम देख सकते हैं। ये बड़ा फॉल लगभग लगभग आपको एक ही दिन में हो सकता है मार्केट 300 से 400 पॉइंट फॉल दे दे। ये बिल्कुल नामुमकिन नहीं है, इसको याद रखिएगा। बात करेंगे बाइंग की तरफ। अगर किसी के मन में थोड़ा सा संशय है, उम्मीदें है कि भाई बाइंग कब आएगा, तो सीधी सीधी बात है, मार्केट जब तक अभी किसी एक सपोर्ट पे नहीं आएगा। सपोर्ट के बारे में अगर मैं बात करूं तो एक ट्रेंड लाइन मैं अगर यहाँ पे सीधा सीधा ड्रॉ कर दूं ऐसे, तो मार्केट में हम सपोर्ट देख सकते हैं। इसको अगर मैं थोड़ा और ऊपर कर लेता हूं, अगर मैं इसको ऐसे ले जाता हूं तो ये सपोर्ट ऐसे भी दिख सकता है आपको। मतलब किसी भी प्रकार से मार्केट के सपोर्ट को अभी हम डिसाइड नहीं कर पाएंगे। वो इसलिए डिसाइड नहीं कर पाएंगे जब तक मार्केट कोई एक इंपॉर्टेंट कैंडल बना के जब तक सपोर्ट ना ले, तब तक अब नीचे का ट्रेंड लाइन हम ड्रॉ नहीं कर पाएंगे। अभी उसको ड्रॉ करना सही होगा भी नहीं। मार्केट जब तक यहां से किसी भी एक जगह से जब तक बुलिश नहीं होगा तब तक हम ये नहीं जान पाएंगे कि मार्केट इस, इसको सपोर्ट बनाएगा कि इस जगह से सपोर्ट बनाएगा। इसलिए मार्केट को पूरी तरीके से नीचे आने देना पड़ेगा। उसके बाद जब मार्केट यहाँ से रिवर्स करेगा नीचे से, तब जाके हमें समझ में आएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। ये जो जगह था, मार्केट यहाँ से रिवर्स हुआ, समझ में आया। नीचे मार्केट फिर से यहाँ से रिवर्स हुआ, समझ में आया। यहाँ पर मार्केट रिवर्स हुआ, समझ में आया। तो ऐसे ही मार्केट दोबारा रिवर्स करना जब शुरू करेगा तो हमें बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। उस समय हम बाइंग की प्लान बना सकते हैं। अदरवाइज जब तक मार्केट इस ट्रेंड लाइन को क्रॉस ना कर दे, जैसे मैंने थोड़ी देर पहले आपको एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे मैंने ड्रॉ करके दिखाया कि मार्केट अगर इस लाइन को अगर फॉलो करने जाता है, ऐसे अगर फॉलो करने जाता है, माफ कीजिएगा ये वाला अगर फॉलो करने जाता है तो बहुत जल्दी हमें, हमको यही से फिर मार्केट ऊपर जाता हुआ दिखेगा, ज्यादा दूर नहीं जाएगा। मतलब मैं बात कर रहा हूँ इस लेवल की 22,400 की। मार्केट 22,400 से फिर से बुलिश हो सकता है। इसमें कोई भी हैरानी का हैरान होने वाली बात नहीं होगी कि मार्केट बहुत ज्यादा नीचे नहीं गिरा, उससे पहले मार्केट ऊपर चला गया, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन ऐसा होने के लिए पहले मार्केट को एक कैंडल ऐसा बनाना पड़ेगा, बुलिश कैंडल, जो मार्केट ट्रेंड लाइन को छू के ऊपर जाएगा। तब तक आपको इंतजार करना पड़ेगा बाइंग साइड के लिए, तब तक आपको इंतजार करना पड़ेगा। ले, मेजर लेवल्स की बात करेंगे तो शुरुआत में आएगा आपका 22,400।
दूसरा आएगा बाईस हजार साढ़े तीन सौ और तीसरा आएगा बाईस हजार दो सौ। ये तीन लेवल याद रखिएगा कि मार्केट रिवर्स अगर करेगा तो इन्हीं जगह से करेगा और वो डे टाइम फ्रेम पे होगा, इंट्राडे पे आप उसके बारे में बात नहीं कर सकते। अभी हम थोड़ी देर ऑप्शन चेन को देख लेते हैं, वहां पे देखेंगे कि किस तरीके से जो राइटर्स है अपने आप को सजाए बैठे हैं। मार्केट बंद हुआ है, आप अगर देखेंगे तो 22,519 के पास। सबसे बड़ा जो हमें शुरुआत का अगर कोई राइटिंग अगर दिखता है तो देखिए मैं इसी के बारे में बात कर रहा था, 22,400। यहाँ पे पुट राइटर लगभग बावन हजार है और यहाँ पे कॉल राइटर सिर्फ दस हजार है, मतलब पांच गुना यहाँ पे ज्यादा है। ये कौन सा है पता है? ये जो ट्रेंड लाइन मैंने थोड़ी देर पहले आपको ड्रॉ करके दिखाया ना, उसी ट्रेंड लाइन का नतीजा है वो, क्योंकि वहां से ट्रेंड लाइन गुजरा है तो मार्केट में वहां पे ऑपरेटर जो है पुट राइटर्स वहां पे बैठे हैं। फिर वहां से हम नीचे की ओर जाएंगे तो फिर हमको सबसे बड़ा जो साढ़े तीन सौ का है, ये कौन सा है? ये मार्केट जिस जगह को मार्केट ने एक सपोर्ट के थ्रू, या मैं इस तरीके से इसको देखूं, मार्केट ने जो एक बहुत बढ़िया रेजिस्टेंस लिया था उसके बाद उसको क्रॉस करके जब मार्केट ऊपर उठने लगा था, ये वही जगह है बाईस हजार साढ़े तीन सौ। इसलिए यहाँ पे कॉल राइटर सिर्फ दो हजार के आसपास है और पुट राइटर देखिए पच्चीस हजार है। तो बहुत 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 ज्यादा यहाँ पे आपको पुट राइटर्स दिख रहे हैं। तो मार्केट ये एक जगह है, ये एक जगह है जहां पे मार्केट यहाँ से रिवर्स हो सकता है, लेकिन उसके लिए मार्केट को इस जगह पे आना पड़ेगा और यहाँ से वापस जाना पड़ेगा। और ये जगह अगर गैप डाउन के चक्कर में अगर लॉस हो गया तो समझिएगा कि बड़ी सेलिंग आएगी। इस, इस बारे में थोड़ा सा थोड़ा सचेत रहना पड़ेगा। बड़ा गैप डाउन मार्केट को, मार्केट के ऑपरेटर्स खासकर पुट राइटर्स की जो बखिया उधड़ देगा वो आप, आप इमेजिन नहीं कर पाएंगे। आप इन राइटिंग के पीछे आप पड़े रहेंगे, यहाँ, यहाँ पे पुट राइटर ज्यादा, यहाँ पे ज्यादा, यहाँ पे ज्यादा है, और मार्केट एक ही दिन में बड़ा गैप डाउन होके सारा खेल पलट देगा। जो लोग इसी वक्त भी अभी भी यही सोच रहे कि मार्केट रिवर्स करेगा, रिवर्स करेगा, रिवर्स करेगा, वो सिर्फ रिवर्स होगा इंट्राडे में नहीं, डे टाइम फ्रेम पे अगर मार्केट को आप देखना चाहेंगे तो ही, तो ही आपको वहां पे रिवर्सल दिखेगा और उस हिसाब से फिर आप ट्रेड कर पाएंगे। क्योंकि यहाँ पे मार्केट रिवर्स नहीं करेगा। मार्केट रिवर्स करने के लिए मार्केट को धीरे-धीरे उस लेवल तक जाना पड़ेगा। गैप डाउन, बड़ा गैप डाउन होगा तो वीक पड़ जाएंगे, पुट राइटर्स वीक पड़ जाते हैं बड़े गैप डाउन से, और बड़े गैप अप से कॉल राइटर वीक पड़ते हैं। ये छोटी-छोटी बातें हैं, छोटी-छोटी बातों को जब हम समझने लगते हैं मार्केट हमको बड़े आसान लगने लगता है। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे देखेंगे मार्केट में हम किस तरीके से और ज्यादा चीजों को सटीकता से देख सकते हैं। निफ्टी को अगर ध्यान से देखेंगे तो लगभग ये भी बैंक निफ्टी की तरह फिलहाल मार्केट इस ट्रेंड लाइन के नीचे आ चुका है। बैंक निफ्टी बिल्कुल दहलीज पे है, एक छोटा सा गैप डाउन मार्केट को बहुत अच्छा खासा नीचे ले आने के लिए काफी रहेगा।
लेकिन फिलहाल अगर निफ्टी को देखेंगे तो निफ्टी को नीचे आके बहुत बढ़िया समय हो गया है ये, और ये बारह तारीख को ही हुआ है। इस लाइन को आप ध्यान से देखिए, देखिए अब मैं इसको आपको थोड़ा सा छोटा करके दिखाता हूँ, चीजें आपको बहुत क्लियर होता हुआ नजर आएगा। देखिए जब जब इसके पास आया मार्केट ने सपोर्ट लिया, मार्केट ऊपर गया, बहुत बढ़िया, वाह वाह क्या बात है। यहाँ पे भी आया, मार्केट सपोर्ट लिया, मार्केट ऊपर चला गया। लेकिन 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 बाई बारह तारीख को भाई क्या हुआ, देखिए बारह तारीख को मार्केट गैप डाउन हुआ और इस ट्रेंड लाइन को क्रॉस कर ही नहीं पाया। ध्यान से देखिए, फिर यहाँ से मार्केट पूरी तरीके से बेरिश हो गया। इसीलिए कहते हैं कि जब आप ट्रेंड लाइन से, आप अगर ट्रेंड लाइन को देखना चाहते हैं, ट्रेंड लाइन के साथ आप खेलना चाहते हैं, तब ट्रेंड लाइन सबसे सटीक आपको पैसा दे सकता है। पैसे का मतलब है जब आप ट्रेंड लाइन को भरोसा करने लगते हैं तब आपको धीरे-धीरे चीज समझ में आने लगती है और फिर आपके लिए मार्केट बड़ा आसान हो जाता है। ध्यान से देखिए ना, जब जब मार्केट इसके पास आया मार्केट बुलिश हुआ, क्योंकि मार्केट इसके ऊपर था, ट्रेंड लाइन के ऊपर था। जब जब मार्केट यहाँ पे आया, अब मार्केट खुला ही गैप डाउन, तो ये सपोर्ट तो बाय डिफॉल्ट ये रेजिस्टेंस बन जाएगा। तो मार्केट जैसे इसके पास गया, मार्केट यहाँ पे बेरिश हो गया। चीजें कितनी सिंपल होती है, लेकिन हम उसको और ज्यादा डिफिकल्ट बना के रखते हैं। चलिए इसको छोड़ते हैं, अब बात करते हैं कि मार्केट में सबसे पहले हाई को यहाँ पे एक बार हम मार्क कर लेंगे। शुक्रवार को जो हाई था उस हाई के जरिए हम बहुत कुछ और ढूंढ पाएंगे, मैं आपको बताता हूँ। अब इसी के साथ हम लो को भी मार्क कर लेते हैं। अब अच्छी बात यह है कि लो, अब देखिए मार्केट चूंकि अभी बेरिश मोमेंटम पे है तो मार्केट का लो और क्लोज दोनों अगर साथ में है और मार्केट इसी के नीचे ही खुले, दोनों के नीचे, तो मार्केट में और ज्यादा गिरावट की जो संभावना है वो बहुत बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा कॉल राइटर और बढ़ जाएंगे। मार्केट जैसे ही यहाँ पे नीचे खुलेगा तो इस लेवल पे जितना भी पुट राइटर्स है, सारे पुट राइटर्स यहाँ पे तुरंत ये खुद ही अपने आप पे कॉल राइटर्स बन जाएंगे। मार्केट अगर यहाँ पे नीचे खुलता है तो हो सकता है आपको ऐसे नज़ारे फिर से दिखेंगे कि मार्केट पहला पंद्रह मिनट का कैंडल थोड़ा सा बुलिश बना है, आप सोचेंगे अरे वाह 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 मार्केट तो ऊपर जा रहा है, तो एक काम करते कॉल लेके बैठते, अगले ही पल मार्केट सीधा नीचे। तो ये गलती मत करिएगा। हाँ ये किया जा सकता है, कब करते हैं आपको पता है, मार्केट अगर नीचे खुला और फिर इस क्लोज को या लो को मार्केट ब्रेकआउट देके ऊपर जाता है, तभी संभावना होती है कि आप यहाँ पे कॉल लेके काम करें, क्योंकि मार्केट जब यहाँ पे ऊपर जाएगा तब यहाँ पे जितने बायर्स है यहाँ पे बायर्स एक्टिवेट तभी होंगे, और फिलहाल बहुत ज्यादा मजबूती के साथ बायर्स नहीं आ सकते। अगर मार्केट ऐसा करता भी है, मार्केट दोबारा फॉल करने के लिए तैयार रहेगा। तो बहुत ज्यादा अच्छा होगा कि आप चीज़ को देख सुन के काम करें। अभी अगर देखेंगे मार्केट का ये जो फासला था आ, आ, आपके शुक्रवार का 12 तारीख का, तो ये लगभग 250 पॉइंट के आसपास का था। 250 पॉइंट एकदम भी मैं ये नहीं कहूंगा कि 250 पॉइंट कम होते हैं। मार्केट इसके बीच में कहीं पे भी अगर खुलता है, अगर मार्केट गैप अप अगर खुलता है, खासकर मैं गैप अप की बात कर रहा हूं, तो थोड़ा सा धैर्य रख के काम करिएगा। बहुत जल्दबाजी करके ट्रेड लेने जाएंगे तो हो सकता है आपका थोड़ा सा यहाँ पे नुकसान भी आपको हो सकता है। धैर्य कैसे? क्योंकि ये मार्केट बीच में रहेगा। देखिए कितना भी मार्केट में आप आ, ये फासला कितना ज़्यादा क्यों ना हो, जब तक मार्केट हाई और लो के बीच में रहता है प्रीमियम धीरे बढ़ते हैं। हाँ, इसलिए कहते हैं कि मार्केट में जब आप आते हैं तो चार चीज़ें जब देख के आते हैं तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा हो जाता है। आपका अगर होमवर्क परफेक्ट है, अगर आपका होमवर्क तगड़ा है तो मार्केट में आप कभी फेल नहीं होने वाले। मार्केट आपको पैसा दे के ही जाएगा। हाँ, हर रोज नहीं बनेगा, ये बात भी तय है, हर रोज नहीं बनेगा, लेकिन समय के साथ साथ आपका दिमाग बहुत ज्यादा शार्प तरीके से काम करने लगता है, ये भी एक बात सच है। तो मार्केट अच्छा होगा कि मार्केट अगर ऊपर कहीं खुलता है तो वेट करिए कि मार्केट एक तो यहाँ पे पहुंच जाए, मतलब पिछले दिन के लो तक पहुंच जाए या पिछले दिन के हाई तक पहुंच जाए, उसके बाद आप डिसाइड करिए कि मार्केट अब क्या करने वाला है। क्योंकि बहुत बार होता है कि मार्केट के अगर बुलिश रहना होगा तो मार्केट धीरे धीरे करके ऊपर जाएगा और यहाँ पे सस्टेन करने की कोशिश करेगा, और यहाँ पे अगर सस्टेन कर गया कुछ देर और फिर अगर ब्रेकआउट देता तो कॉल ले सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे सस्टेन करने का मतलब ये कि बायर्स धीरे धीरे मार्केट को कंट्रोल करते हैं और फिर एक ऐसा ब्रेकआउट आता है, ये वो जगह होता है, उस ब्रेकआउट का इंतजार करना पड़ता है, तभी पैसा बहुत बढ़िया बनता है। लेकिन याद रखिए मार्केट अगर गैप अप खुलता है और पहला ही कैंडल पिछले दिन के हाई को ब्रेक करके ऊपर चला जाता है तो फिर वो झूठा कैंडल होगा, क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे सेलर्स बहुत कसी तादाद में आपको मिलेंगे 22,800 पे, बहुत ज्यादा राइटिंग है, तो मार्केट सीधे नीचे लाएगा। वो शुरुआत का कैंडल बड़ा होता हुआ दिखेगा आपको, जैसे कि इस, इस दिन हुआ है। पहला, पहले वाले कैंडल को देखेंगे तो पहला कैंडल बहुत बढ़िया ऊपर गया था, बायर्स ने कोशिश किया लेकिन ट्रेंड लाइन गुजरने के कारण यहाँ से फिर सेलर्स अटैक कर दिए। तो इसीलिए बायर्स और सेलर्स के बीच के अटैक को आपको समझना पड़ेगा और फिर आप मार्केट में काम करने जाएंगे तो अच्छा खासा पैसा बना पाएंगे। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।